हेलो, daily current affairs का आज थर्ड वीडियो है, थर्ड नवंबर का। तो ये वीडियो आपको UPSC, BPSC, NDA जैसे एग्जाम्स में हेल्प करेगा। तो हम लोग आज के कुछ इंपॉर्टेंट जो current affairs हैं उनको देखते हैं। Third November 2022 will be the first international day for biosphere reserve. इसको इंटरनेशनल डे घोषित किया गया है थर्ड नवंबर को, ये फर्स्ट इंटरनेशनल डे है। अब यहाँ पे वर्ड आया है biosphere reserve. Biosphere reserve is a protected area meant for conservation of plant and animals and their studies. जब हम पेड़ पौधों को बचाते हैं, एनिमल्स को एक एरिया में, उनके study करने के लिए, उनके कंजर्वेशन करने के लिए, तो उसको हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व बोलते हैं। इस पर एक सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगा। ये तीन लेयर में होता है, कोर होता है, बफर होता है, आउटर लेयर होता है। तो ये सब लोग उसमें अच्छे से देखेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए बायोस्फीयर रिजर्व्स वो एरिया होता है जहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स को कंजर्व किया जाता है, उनको बचाया जाता है। इंडिया में टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स है और इंडिया का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था वो था नीलगिरी। तो हम लोग को इनके नाम याद रखने हैं, कच्छ, कोल्ड डेजर्ट, नंदा देवी, है ना। तो ये 18 है, इनके नाम आप लोग को सिमलीपाल, ये आप मैप को देखते रहेंगे, आपको याद होता रहेगा। तो आप इस स्लाइड को सेव भी कर सकते हो फर्दर मैप्स को याद रखने के लिए। Next is Karnataka to introduce 10 minute of dhyan meditation in schools and pre university college across the state. Karnataka 10 minute का ये मैंडेटरी कर रहा है मेडिटेशन को अपने स्कूल्स और प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज में। ये काफ़ी अच्छा मूव है क्योंकि मेडिटेशन के फ़ायदे हम लोग को पता है। हम लोग जब मेडिटेट करते हैं तो हम अपने ब्रेन को एक्सरसाइज कराते हैं ब्रेन का एक्चुअली में। तो जैसे स्कूल्स में पीटी मैंडेटरी है, उसी तरह 10 मिनट का ये ध्यान का भी मैंडेटरी किया गया, जिससे बच्चों को काफ़ी फ़ायदा होगा, उनके बॉडी का मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, उनका फोकस अच्छा रहता है। तो ये this is the good move as per me. Next है स्पेस एक्स, इलॉन मस्क की कंपनी है, launches its first Falcon Heavy mission since 2019 from Florida. 2019 के बाद इनका पहला मिशन स्टार्ट हुआ है और ये मिशन है आ, इनका जो एक रॉकेट है फैल्कन हेवी, उसके साथ ये शुरू हुआ है फ्लोरिडा से। स्पेस एक्स इलॉन मस्क की कंपनी है जो कि कमर्शियल सेक्शन में स्पेस टूरिज्म के लिए ये लोगों को प्रोत्साहित करती है। इनका एम है मार्स के कोलोनाइजेशन का, ये भी हम लोग देखेंगे। फिर है forty first edition of International Book Fair will be held from November two to thirteen at Sharjah UAE. International Book Fair Sharjah UAE में हो रहा है और इसका स्लोगन है स्प्रेड the word. और यूएई देखिए ये इंपॉर्टेंट current affairs इसलिए हो जाता है क्योंकि यूएई में हुआ है, तो क्वेश्चंस हम लोग का यूएई से पूछ सकता है। तो उसका मैप हम लोग देख लेते हैं। ये हमारा है भारत, ये पाकिस्तान है और ये अरेबियन सी है और ये जो जाता है पर्शियन गल्फ, वहाँ पे ये यूएई है। ठीक है, तो हम लोग को याद रखना है अरब, यूएई, सऊदी अरेबिया है, उसके बाद यूएई है, उसका कैपिटल अबू धाबी है। ये सब हम लोग को देखते रहना है मैप में।
Next is the Union Cabinet chaired by Prime Minister Narendra Modi has approved naming Greenfield Airport of Hollongi. अब होलोंगी ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में एक जगह है जहाँ पे एक एयरपोर्ट कंस्ट्रक्ट हुआ है, उसका नाम रखा है दोनी पोलो एयरपोर्ट। अब दोनी का मतलब होता है सन और पोलो का मतलब होता है मून, जो कि वहाँ के कल्चर से उनका काफ़ी क्लोजनेस है सन और मून का, और सन को वहाँ पे दोनी बोलते हैं और मून को पोलो। बट आपको क्या पता है कि ग्रीनफील्ड का मतलब क्या है? तो ग्रीनफील्ड यहाँ एयरपोर्ट का नाम नहीं है। जो भी एयरपोर्ट जीरो से बनता है, मतलब बिल्कुल स्क्रैच से बनता है, उस एयरपोर्ट को हम लोग ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बोलते हैं, है ना। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जो नया नया बनता है, ठीक है। तो इसका नाम ग्रीनफील्ड नहीं है, इस जो भी एयरपोर्ट नया बनेगा उसको हम लोग ग्रीनफील्ड ही बोलेंगे। तो ये होलोंगी एयरपोर्ट है, इसका नाम क्या रखा है? नाम रखा है दोनी पोलो एयरपोर्ट, ठीक है जी। और ये अरुणाचल प्रदेश ईटानगर में बना है, अरुणाचल प्रदेश का ये पहला एयरपोर्ट है। India Post Payment Bank conducts India's first floating financial literacy camp. वहाँ पे लेक पे नाव के ऊपर ये कैंप लगाया जा रहा है और इस इनिशिएटिव का नाम रखा गया निवेशक दीदी, to promote financial literacy by the women for the women in Srinagar J and K. तो जे एंड के में श्रीनगर में निवेशक दीदी इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया। ये काफ़ी यूनिक इनिशिएटिव है, ये लोगों को सिखाएगा इन्वेस्ट करना, और ये हुआ है investor education and protection fund authority के थ्रू, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, ये इंडियन पोस्ट ऑफिस, ये सब मिलके इसको कंडक्ट कराई है। तो निवेशक दीदी कहाँ हुआ है? तो जम्मू कश्मीर श्रीनगर में हुआ है, ठीक है जी। Next is Kerala to host track Asia Cup 2022। ये पिक्चर वहाँ की है नहीं बट ले लिया है। तो वहाँ पे साइकिलिंग का रेस होने वाला है, तो केरला उसको होस्ट करेगा। केरला हमारा अरेबियन सी के नीचे एक लंबा सा स्टेट हमारा केरला। केरला कर्नाटका तमिलनाडु को बॉर्डर करता है और ये तिरुवनंतपुरम उसकी कैपिटल है, तो ये हम लोग को ध्यान में रखना है। चलिए next is Bangalore Metro Rail Corporation Limited BMRCL has partnered with WhatsApp to launch Namma Metro's WhatsApp chatbot based on QR ticketing service. अब आप अगर बेंगलोर में रहते हो, नमामा मेट्रो यूज़ करते हो, तो आपको टिकट काटने के लिए लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपने व्हाट्सएप के चैटबॉट से, चैटबॉट वो होता है कि आप रिप्लाई करो तो मशीन उधर से आपके लिए आपके रिप्लाई का, आपके क्वेरी का रिप्लाई का, उसको हम लोग चैटबॉट बोलते हैं। तो व्हाट्सएप में नमामा का एक चैटबॉट आया, एक नंबर आता है, आप उसको सेव करोगे और नमामा के ऐप को इंस्टॉल कर लोगे, खुद को रजिस्टर करोगे तो वो चैटबॉट एक्टिवेट हो जाएगा। आपको उस चैटबॉट पे हाई भेजना है, फिर जब भी आपको जहाँ से जहाँ का टिकट काटना हो आप उसके थ्रू काट सकते हो। टिकट एक दिन के लिए वैलिड होता है, आप उसको जब चाहो कैंसिल भी कर सकते हो 24 आवर्स के भीतर। तो इस तरह का इनका सिस्टम है, तो ये काफ़ी अच्छा है, लोगों का टाइम बहुत सेव होगा। तो this is a very good technological advancement. तो ये अगर सक्सेसफुल हुआ तो बाकी जगह भी इसको करना चाहिए।
Next is PM Modi inaugurated global investor meet Invest Karnataka 2022। Karnataka Invest Karnataka एक इवेंट हुआ है जिसको इनॉग्रेट पीएम मोदी ने किया। इनका एम था to attract prospective investors and setup development agenda for next decade. 10 सालों का एजेंडा फिक्स करना, इन्वेस्टमेंट को बूस्ट करना, ये कर्नाटका में हो रहा है। US and South Korea conducting Vigilant Storm military exercise. Vigilant Storm नाम का मिलिट्री एक्सरसाइज है जो यूएस और साउथ कोरिया कर रही है। ये one of the largest combined military air drill है जिसमें हजारों, अ, सौ सैकड़ों की संख्या में वॉर प्लेन्स है जो दोनों तरफ से इसमें भाग ले रहे हैं। साउथ कोरिया और यूएस दोनों का कॉमन एनिमी कौन है? नॉर्थ कोरिया है। इसलिए ये लोग जॉइंट एक्सरसाइज करके अपने पावर को दिखाते रहते हैं। और ये विजिलेंट स्टॉर्म है, ये मिलिट्री का एक्सरसाइज है, ना कि एयरफोर्स का। ये मिलिट्री का लार्जेस्ट एक्सरसाइज है, मिलिट्री का एयर ड्रिल है कि मिलिट्री एयर में कैसे काम कर सकती है, और इसमें बहुत सारे जहाज़ दोनों तरफ से आए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and share this video as much as you can. Thank you very much.